थर्टीन में क्या लिखा है भाई? Two balls are drawn at random with replacement. अच्छा इसमें रिप्लेसमेंट है। और back box containing ten black ball eight red ball, ठीक है। अब फर्स्ट पार्ट में बोला है दोनों की दोनों रेड बॉल होनी चाहिए, बोथ आर प्रोबेबिलिटी निकालनी, both balls red, both red ball होनी चाहिए। रिप्लेसमेंट है, रिप्लेसमेंट का मतलब है कि आपने पहले बॉल निकाली वापस रख दी, मतलब टोटल बॉल वैसी रहेंगी। तो रेड बॉल निकालनी, बोथ रेड होनी चाहिए, तो रेड है कितनी, एट, टोटल कितनी एटीन, तो एक हमने रेड बॉल निकाल ली, लेकिन हमें तो दो निकालनी है, तो मल्टीप्लाई करोगे। लेकिन इस बार कम नहीं करना है क्योंकि रिप्लेसमेंट है, विद रिप्लेसमेंट, यानी कि आपने वापस बॉल रख दी है, तो फिर से हमारे पास एट रेड बॉल है और टोटल एटीन है, तो कितना आ जाएगा five upon nine, sorry four upon nine into four upon nine, sixteen upon eighty one, ठीक है। Second part, first ball black, first हमारी ब्लैक होनी चाहिए बॉल और सेकंड हमारी रेड होनी चाहिए बॉल। तो ब्लैक कितनी है भाई, एट, सॉरी ब्लैक है टेन, तो ten by eighteen into red कितनी है एट बाई एटीन, तो ये कितना आ जाएगा five by nine into four by nine, तो ये आ जाएगा ट्वेंटी अपॉन एट्टी वन, ठीक है। थर्ड में one of them is black और अदर इज रेड, मतलब एक रेड होनी चाहिए, एक ब्लैक होनी चाहिए और एक रेड होनी चाहिए। तो मान लो आपने पहले ब्लैक निकाल ली तो ten by eighteen into eight by eighteen, ये केस हो गया। तो इसमें प्लस आएगा। अच्छा इसमें और इसमें अंतर क्या हुआ, इसमें भी तो बोला था एक ब्लैक होनी चाहिए एक रेड होनी चाहिए, यहां पे प्रायोरिटी सेट कर दी थी कि पहली बॉल ही ब्लैक होनी चाहिए और दूसरी रेड होनी चाहिए। यहां बोला है कि वन ऑफ देम, मतलब एक ब्लैक हो एक रेड हो। तो अगर तुमने पहले ब्लैक निकाला फिर रेड निकाला, दूसरा केस, केस ये भी तो हो सकता है कि किसी ने रेड निकाला फिर ब्लैक निकाला, क्योंकि इसमें यह नहीं बोला कि पहली पोजीशन पर ब्लैक होना चाहिए, आप पोजीशन को इंटरचेंज कर सकते हो। तो एक ये केस बनेगा, एक उल्टा बन जाएगा, तो रेड हो जाएगा एट बाई एटीन और into ten by eighteen. Solve करोगे तो इसका डबल आ जाता है, क्योंकि सेम ही चीज तो है, देखो ध्यान से देखो, सेम नहीं लिखा है, थ्री इंटू फोर और फोर इंटू थ्री एक ही बात होती है, तो फोर्टी अपॉन एट्टी वन आ जाता है। सॉल्व कर लो, ठीक है। तो ये चीज ध्यान रखना कि ये क्या लैंग्वेज में फंसाने की कोशिश हो।